Hello and welcome back to my YouTube channel, hope you are all doing well. तो देखो आज हम साइंस के कुछ क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चंस आपके प्रीवियस एग्जाम्स में ही पूछे गए हैं, सो नो डाउट आपके आने वाले एग्जाम्स में यह बेनिफिशियल होने वाले हैं। तो देखो इससे पहले हम पार्ट थर्टीन यानी कि तेरह वीडियोस ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो अगर आपने वो वाली वीडियोज़ अभी तक नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएँ, वहाँ पर साइंस क्वेश्चंस करके लिंक दिया गया होगा, उस लिंक पर क्लिक करके उन वीडियोज़ को देख लें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बाकी वीडियो को शुरू करने से पहले आपके लिए क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन आपको नीचे कमेंट करना है। तो क्वेश्चन क्या है? इंसुलिन होता है, is there insulin. तो इंसुलिन क्या होता है? स्टेरॉइड होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है, प्रोटीन होता है या फिर फैट होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन आपको नीचे कमेंट करना है। तो यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर 108 से स्टार्ट करेंगे। टोटल हम यहाँ पर सिक्सटीन सोलह क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। सोलह सोलह क्वेश्चंस में से आपके कितने सही होंगे ये आप नीचे कमेंट करके बताओगे। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 108 है, where is the protein digestion accomplish. तो प्रोटीन का पाचन कहाँ पर पूर्ण होता है? तो देखो प्रोटीन का पाचन जो है तो कहाँ पर पूर्ण होता है? ये होता है ईलम में पूर्ण, यानी कि क्षुद्रांत्र में पूर्ण। ऑप्शन बी देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। देखो इन क्वेश्चंस को आपको बिल्कुल डीपली पढ़ना है। ये क्वेश्चंस रिपीटेड क्वेश्चन है, ये हर क्वेश्चन में रिपीट होते हैं। ओके, बाकी आपके आने वाले एग्जाम्स में के लिए भी यह बेनिफिशियल होने वाले हैं। आपको पता है क्लर्क का एग्जाम भी आ रहा है तो उसके लिए भी यह बेनिफिशियल होंगे। क्वेश्चन नंबर हमारा 109 है, the weight of liver in human is near about. तो मानव में यकृत का भार लगभग कितना होता है? देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं इसको कहूँगा, ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट होता है। तो देखो मानव में यकृत का भार लगभग कितना होता है? तो ये होता है डेढ़ किलोग्राम। ऑप्शन बी देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। 1.5 केजी जो है तो मानव में यकृत का लगभग भार होता है। Option B correct. Question number हमारा 110 है, कार्बोहाइड्रेट्स आर प्रेजेंट इन. तो देखो कार्बोहाइड्रेट्स किस में उपस्थित होते हैं? अब देखो ऑप्शन डी को देख करके आपको ऑप्शन डी पर टिक नहीं करना है, यहाँ पर अबव ऑल दिया गया है। तो देखो कार्बोहाइड्रेट्स किस में उपस्थित होते हैं? तो ये चावल और आलू, इनमें जो है तो उपस्थित होते हैं। ऑप्शन ए देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, बाकी देखो अभी तक अगर आपने हमको टेलीग्राम और Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो ज़रूर से वहाँ पर जाकर भी फॉलो कर लें। बाकी अभी तक अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। Veins brings blood from the various parts of the body to. तो शिराएँ शरीर के विभिन्न भागों में इसमें रुधिर को लाती हैं। तो देखो शिराएँ जो है तो शरीर के विभिन्न भागों में, विभिन्न भागों में जो है तो हृदय, हृदय से रुधिर को लाती हैं। ऑप्शन यहाँ पर देखो सी करेक्ट हो जाएगा। हार्ट जो है तो ये यहाँ पर राइट ऑप्शन हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा 112 है, continuous bleeding from an injured part of the body is due to deficiency of. तो शरीर के जख्मी भाग से लगातार खून बहना किसकी कमी से होता है? तो देखो शरीर के जख्मी भाग से लगातार खून बहना जो है तो विटामिन के की कमी से होता है। 112 का देखो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 113 की बात करें, rickets disease is caused by the deficiency of, तो किसकी कमी से रिकेट्स रोग होता है? देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखो एक तो यह कैल्शियम की कमी से होता है और दूसरा विटामिन डी की कमी से होता है। ऑप्शन बी देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, 113 का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 114 की बात करें, muscle of heart is known as, तो हृदय की पेशी को क्या कहा जाता है? देखो ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस तरह के क्वेश्चन जो है तो हमीरपुर बोर्ड अक्सर एग्जाम में पूछता है और रिपीटेड क्वेश्चन को पूछता है। तो हृदय की पेशी को क्या कहते हैं? तो हृदय की पेशी को कहते हैं कार्डिक, हृदय। ऑप्शन बी यहाँ पर देखो करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 115 की बात करें, बाकी गाइज अगर आप पहली बार हमारे चैनल Letsprepare पर विजिट कर रहे हो तो ज़रूर से हमारे चैनल Letsprepare को सब्सक्राइब कर लें। Muscles are connected to bones by, तो पेशियाँ हड्डियों से इनके द्वारा जुड़ी हुई होती हैं। तो देखो पेशियाँ हड्डियों से किनके द्वारा जुड़ी हुई होती हैं? तो ये जो है तो टेंडॉन्स यानी कि कंडरा, कंडरा से जो है तो जुड़ी हुई होती हैं। ऑप्शन यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा 116 है, what happened if a ligament is torn, तो यदि एक स्नायुबंध फटा है तो क्या होगा? तो देखो यदि एक स्नायुबंध फटा हुआ होगा तो क्या होगा? तो bones less movable at joint and pain, यानी कि जोड़ों पर हड्डियां कम घूमने योग्य रहेंगी और दर्द होगा। ऑप्शन डी देखो यहाँ। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन हमारा 117 है, the longest muscle in man body is, तो पुरुष शरीर में सबसे लंबी पेशी कौन सी होती है? देखो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और रिपीटेड क्वेश्चन है। तो पुरुष शरीर में सबसे लंबी पेशी कौन सी है? तो सबसे लंबी पेशी है, सबसे लंबी पेशी है सार्टोरियस। ऑप्शन यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा, sartorius, option A correct. Question number 118 की बात करें, what is blood, तो रुधिर क्या है? अब देखो यहाँ पर स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो गए कि यह टिश्यू है, लिक्विड टिश्यू है, ब्लड प्लेटलेट्स है, स्पेशल टिश्यू है। तो देखो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन क्या होगा? तो what is blood, तो लिक्विड टिश्यू, ऑप्शन यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा, द्रव उत्तक। वैसे तो ब्लड जो है तो लिक्विड की फॉर्म में भी होता है और सॉलिड की फॉर्म में भी होता है। अब यहाँ पर सॉलिड की फॉर्म में नहीं दिया गया है तो यहाँ पर हमने ऑप्शन बी ही टिक करा, ऑप्शन यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा, लिक्विड टिश्यू। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा 119 है, normal temperature of healthy human bodies, तो स्वस्थ मानव शरीर का सामान्य तापमान लगभग कितना होता है? तो लगभग कितना होता है? तो ये होता है 98.4 फ़ारेनहाइट, ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, 120 हमारा क्वेश्चन है, which of the following chambers the aorta is connected, तो निम्नलिखित में से कौन से खंड से महाधमनी जुड़ी हुई होती है? तो किस खंड से जुड़ी हुई होती है? ये लेफ्ट वेंट्रिकल यानी कि बायां निलय से जो है तो जुड़ी हुई होती है। ऑप्शन यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा 121 है, which part of the brain is involve in the loss of control when a person drinks alcohol, तो जब व्यक्ति अल्कोहल का सेवन करता है तो मस्तिष्क का कौन सा भाग नियंत्रण खोने में शामिल होता है? अब आप अक्सर जो है तो अपने सराउंडिंग एरिया में भी देखते होंगे कि कुछ लोग जो है तो अल्कोहल पी करके आ जाते हैं। तो यहाँ से आपको इस क्वेश्चन को देखो बिल्कुल नोट रखना है, जब भी आपके सामने ऐसे व्यक्ति नजर आए तो आपको ये क्वेश्चन दिमाग में आना चाहिए। तो देखो, जब व्यक्ति अल्कोहल का सेवन करता है तो मस्तिष्क का कौन सा भाग नियंत्रण खोने में शामिल होता है? देखो ऑप्शंस यहाँ पर दे के रखी हैं और स्टूडेंट्स ऑप्शन ए और ऑप्शन बी में कंफ्यूज होते हैं कि सेरेबेलम या फिर सेरेब्रम। तो देखो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन होगा option A cerebellum. Option A देखो आपको बिल्कुल यहाँ पर नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर हमारा 124 है। During training the sensation of vomiting is caused by. तो प्रशिक्षण के दौरान उल्टी होने का अनुभव किसके द्वारा होता है? तो देखो प्रशिक्षण के दौरान उल्टी होने का अनुभव जो है तो एक्यूमुलेशन ऑफ लैक्टिक एसिड के द्वारा होता है, लैक्टिक एसिड का संग्रहण के द्वारा होता है। ऑप्शन ए यहाँ पर देखो करेक्ट हो जाएगा। देखो ये बिल्कुल माइंड बेस्ड क्वेश्चन था, इसको तो आपको बिल्कुल यहाँ पर नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा 125 है। The disease caused by smoking are stated below, arrange them in a sequential order from the code given below. तो देखो धूम्रपान के कारण होने वाली बीमारियां नीचे दर्शाई गई हैं, नीचे दिए गए कूट पर से उन्हें सही क्रम से सजाएं। तो देखो अगर व्यक्ति धूम्रपान करेगा तो उसको सबसे पहले क्या होगा? सबसे पहले स्मोकर कफ यानी कि स्मोकर कफ होगा, उसके बाद इंसोमनिया यानी कि अनिद्रा होगी, नींद नहीं आएगी, उसके बाद जो है तो हाई ब्लड प्रेशर यानी कि उच्च रक्तचाप हो जाएगा, एंड उसके बाद जो है तो डिस्टर्बेंस ऑफ विजन यानी कि दृष्टि में गड़बड़ हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको सीक्वेंस में दर्शाना है, यहाँ पर सीक्वेंस है 1 2 3 एंड 4। तो ऑप्शन देखो, ऑप्शन में यहाँ पर ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, 1 2 एंड 3 एंड 4। तो ऑप्शन डी यहाँ पर देखो करेक्ट हो जाएगा। तो गाइज ये थी हमारे कुछ क्वेश्चंस। आई होप वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो जरूर से इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में इस वीडियो को लाइक जरूर करें। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care.